So now SBI Q3 impact on Nifty bank या कह सकते हैं entire banking sector. Hi, this is Dev and watching Traders Diary और आज हम बात करने वाले हैं PSU and private banks के ऊपर एंटायर हम कवर करेंगे। यहाँ पर एसबीआई के नंबर्स का हम वेट कर रहे थे, कल आपके सामने नंबर्स आ गए। धीरे से समझना जरूरी था, अचानक से हम कोई बात नहीं कर सकते। एसबीआई का पूरे मार्केट इंतजार कर रहा था क्योंकि निफ्टी बैंक को अगर घूमना है तो वो सिर्फ और सिर्फ घुमा सकता था एसबीआई के नंबर्स। एसबीआई से एक होप थी, वो होप भी कहीं ना कहीं खत्म होती हुई दिखी है। हालांकि इतना प्रॉफिट में मिस नहीं देखने को मिला है। जो नंबर्स आप देख रहे हैं और वो भी काफी ज्यादा हमें कैलकुलेट करने पड़ेंगे और तब यहां पर समझ में आएगा एसबीआई के नंबर। लेकिन नंबर्स कैलकुलेट करने के बाद भी एसबीआई की ग्रोथ जर्नी बहुत ही स्लो दिख रही है, बहुत ही नंबर जो है वो स्ट्रेच दिख रहे हैं। ऐसे में यहाँ पर निफ्टी बैंक या कह सकते हैं एंटायर बैंकिंग में किस तरीके का आगे अब रुख करना पड़ेगा वो हम समझते हैं। तो सबसे पहले तो हम यहां पर बात करेंगे कि एसबीआई की मैनेजमेंट क्या कह रहे हैं। एसबीआई की मैनेजमेंट कह रहे हैं we are reaching out to all the merchants and would be happy to welcome them into our fold. SBI का खुद का एसबीआई पेमेंट सर्विस है। कहा गया है कि पेटीएम से अगर कोई डिस्ट्रप्शन आता है मार्केट के अंदर तो एसबीआई पेमेंट सर्विस उसको संभाल लेगा, उसको संभालने के लिए तैयार है। हम welcome करते हैं उन सभी मर्चेंट्स का जो कि आप थोड़ा सा यहाँ पर डरे हुए हैं, महसूस कर रहे हैं इस फियर को। सो that SBI के मैनेजमेंट ने यहाँ पर कह दिया है एसबीआई तैयार है इस लोड को लेने के लिए। तो यहाँ पर एसबीआई के जो निवेशक हैं, यानी कि एसबीआई बैंक के जो निवेशक हैं, वो तैयार हैं। आपका यहाँ पर जो है एसबीआई पेमेंट बैंक सब जो है वो रडार पर आ रहा है। तो कुल मिलाकर इस डिस्ट्रप्शन को सबसे बड़ी बैंक, सरकारी बैंक अगर बात करें तो वो संभाल लेगा। और अब यहां पर बात करते हैं नंबर्स की। सो that यहां पर नंबर्स क्या बोल रहे हैं जरा ये देखते हैं। आपको यहां पर देखने को मिलेगा कि सबसे बहुत, मतलब आप देखेंगे 15,244 करोड़ का यहां पर जो है प्रॉफिट आपका बैठता है, profit before tax, not after tax. मैं यहां पर कैलकुलेट करके दिखाऊंगा आपको। और ये सबसे लोएस्ट पॉइंट पर आ चुका है प्रॉफिट। तो यहां पर लोग थोड़े से डर गए, बट अगर आप देखें तो इसमें एक्सेप्शन आइटम जुड़ा हुआ है। एक्सेप्शन आइटम वन टाइम कहीं ना कहीं बड़ा खर्चा किया गया है, यानी कि वो खर्चा है आपका 7,100 करोड़ रुपए का। उसकी वजह से यहां पर जो है आपको एक बड़ा यहां पर जो है एक कट देखने को मिल रहा है प्रॉफिट बिफोर टैक्स में। टैक्स कटने के बाद जो प्रॉफिट है वो आपका 11,282 करोड़ का बचता है, जो कि यहां पर शो हो रहा है। तो अभी अगर आप देखेंगे, अगर हम ये एक्सेप्शन आइटम को ना गिने तो यहां पर कितना प्रॉफिट निकलता है, देखिए अराउंड यहां पर 22,000 करोड़।
अराउंड यहाँ पर प्रॉफिट बिफोर टैक्स जो है वो बाईस हजार करोड़ का निकलता है, जो कि अगर आप देखेंगे तो कोई भी सिग्निफिकेंट जंप नहीं है। आपके टैक्सेस भी पे किए जाएंगे इसमें, आप ध्यान रखिएगा। तो यहां पर आपको टैक्सेस पे करने के बाद फिर भी कोई ग्रोथ आपको देखने को नहीं मिलेगी क्वार्टर दर क्वार्टर बेसिस पर और ईयर ऑन ईयर बेसिस पर कोई बड़ी ग्रोथ आपको जो है वो देखने को शायद ना मिले। अगर आप ऐसे ऐड भी कर देंगे तब भी बता रहा हूं, तब भी यहां पर जो है आपको नहीं देखने को मिलेगी। तो ईयर ऑन ईयर बेसिस पर ठंडा प्रदर्शन है by profit before tax, profit after tax, ये ठंडा प्रदर्शन है। अर्निंग पर शेयर बिल्कुल एक न्यूट्रल वैल्यू पे चल रहा है। तो ऐसे में यानी कि जो बैंक्स जो हैं, हालांकि एक बात यहां पर है कि एचडीएफसी के कंपैरिजन या आप कह सकते हैं एक्सिस ने जो प्रदर्शन किया है, या आप कह सकते हैं यहाँ पर जो बाकी बैंकों के जो नंबर आए हैं उन्होंने प्रदर्शन किया है, उस हिसाब से आप देखेंगे एसबीआई के नंबर भले ही यहाँ पर जो है आपको न्यूट्रल दिखाई दे रहे हो, लेकिन इनसे बेहतर है, इनसे कई मायने में बेहतर है। सो दैट ये एक अच्छी बात है। अदरवाइज अगर आप देखेंगे तो नंबर्स में कुछ भी गेन नहीं है, यानी कि एसबीआई से एक होप जो है वो फिजल आउट हो गई है। अब यहां पर क्या करें, लेकिन मैं साफ-साफ कह देना चाहता हूं, यहां पर पूरा मार्केट जो है ना वो ईपीएस इससे अलग नहीं चलता। शॉर्ट टर्म में आपको कोई भी स्टॉक हायर साइड या लोअर साइड जाते हुए दिखता है, आपको सिर्फ और सिर्फ अगर आप एक निवेशक हैं और पैसे बनाते हैं सिर्फ इन्वेस्टिंग से, तो आप ये हमेशा देखा करिए कि अर्निंग पर शेयर किधर जा रहा है। अगर स्टॉक गिरे चला जा रहा है और अर्निंग पर शेयर आपका हर क्वार्टर में बढ़ रहा है, तो आप ये समझिए कि ये जो गिरावट है ये शायद आपका वो रियल गिरावट नहीं है, ये सिर्फ स्टॉक का ठंडा प्रदर्शन है मार्केट के अंदर। अदरवाइज अगर ग्रोथ है तो फिर कोई प्रॉब्लम नहीं है, ये ध्यान रखिए, स्टॉक आउट परफॉर्म करते हैं। लेकिन अगर ईपीएस ठंडा प्रदर्शन कर रहा है बिल्कुल कई क्वार्टर से और आपका स्टॉक जो है वो चला चला जा रहा है, तो आपको फिर रीज़न पता करने की जरूरत है कि ये स्टॉक चल क्यों रहा है। ऐसे में ये स्टॉक्स ना चलते हैं बट लॉन्ग टर्म व्यू उनका बिल्कुल डिस्ट्रप्शन होता है। अगर फाइनेंशियली नहीं चल रहे हैं तो फिर स्टॉक कैसे चल सकता है। तो वो यहाँ पर ना आगे चलकर आपको स्टोरी दिखती है कि वो अंडर परफॉर्म करता है और ऐसे में पैसे रखे रह जाते हैं। सो दैट ये हमेशा अपनाया करिए, ये आपके लिए थोड़ा सा यहाँ पर जो है एक बेहतरीन एक लर्निंग पॉइंट हो सकता है। तो अभी 648 का प्राइस है, मुझे नहीं पता मार्केट कैसा रिएक्ट करेगा, बट, बट यहाँ पर मैं कह देना चाहता हूँ कि भले ही एक्सेप्शनल आइटम है, मार्केट इसको कैसा लेगा मंडे को देखने को मिलेगा, क्योंकि नंबर्स आपके कैलकुलेटेड जो है वो ईपीएस डाउन हुआ है।
अर्निंग पर शेयर में कट हमें देखने को मिला है, वो सब कुछ ऐड होगा हमारे सामने। तो आप इसको इग्नोर कर देंगे आगे के लिए, बट अगर मार्केट ने इसको सीरियसली लिया कि ग्रोथ नहीं है और यहाँ पर ईयर ऑन ईयर बेसिस पर भी कोई ज़्यादा ग्रोथ हमें अर्निंग पर शेयर में ज़्यादा नहीं देखने को मिल रहा है, और यहाँ पर जो है आपका जो क्वार्टर द क्वार्टर बेसिस पर भी है तो इस पर भी ज़्यादा ग्रोथ नहीं देखने को मिल रहा है, जबकि प्रोविजनिंग जो है वो दोबारा यहाँ पर जो है डबल के आसपास हुई है। 700 करोड़ की पिछले क्वार्टर में थी, इस क्वार्टर में 1400 करोड़ के अराउंड यहाँ पर प्रोविजनिंग कहीं ना कहीं दिख रही है, तो प्रोविजनिंग भी यहाँ पर ऐड हुआ है। एनपीए में कोई गिरावट नहीं हुई है, उल्टा यहाँ पर प्रोविजनिंग बढ़ी है और कहीं ना कहीं नेट एनपीए जो है वो क्वार्टर दर क्वार्टर भी इंक्रीज हुए हैं, जो कि मैंने देख रखा है। सो दैट तो अभी आपके सामने नहीं दिखा पा रहा हूँ, बट कहीं ना कहीं ये है। तो अगर नहीं है तो आप कमेंट सेक्शन में बता दीजिएगा, बट यहाँ पर कुल मिलाकर एसबीआई के नंबर्स जो है वो ठीक ठाक नहीं है। पीएसयूज के अंदर अब आपको सिलेक्टिव होना पड़ेगा। एक और बात, private बैंकिंग से थोड़ा सा खिसकने की जरूरत है, अलग हटने की जरूरत है। यहाँ पर भी सिर्फ दो बैंक्स हैं जिन्होंने नंबर अच्छे दिए थे। एंड सेकंड लास्ट, अब देखिए पीएसयू के अंदर किधर की तरफ सिलेक्टिव रहना है और private के अंदर किस तरफ सिलेक्टिव रहना है। देखिए यहाँ पर ना सबसे पहली बात तो एसबीआई बढ़ेगा, यहाँ से ग्रो करेगा, ऐसा नहीं है एसबीआई टपक गया वो कुछ भी नहीं है, लेकिन स्टार परफॉर्मर जो है वो आपका रहेगा बैंक ऑफ बड़ौदा, ठीक है, आपका रहेगा पीएनबी। पीएनबी के बारे में खास बात ये कह दूं कि यहाँ पर अब ये स्टॉक या कह सकते हैं ये बैंक जो है वो अपनी दिक्कतों से बाहर आ रहा है, तो वो परफॉर्म करेगा आगे, वेल परफॉर्म करेगा, बट मैं फिर भी बैंक ऑफ बड़ौदा को ज़्यादा फोकस में रखूंगा। एक टाइम था ये अस्सी रुपये पर था और शायद चैनल की शुरुआत थी और आपसे कहा था मैंने SBI नेक्स्ट एसबीआई अगर आप देख रहे हैं तो एसबीआई की जगह आप देखें बैंक ऑफ बड़ौदा, ये नेक्स्ट एसबीआई बनेगा। उस पर व्यू थे उनतीस व्यू थे। काफ़ी बार बताने की कोशिश करी, पहले कोई पीएसयू पर ध्यान ही नहीं देता था। 240 का टारगेट लिया था, अगर उस वक्त ऐसा रहता तो किसी ने समझा होगा अगर, और अगर उसने रख लिया, उनतीस लोगों में कौन ही रखेगा। वहां से अगर आप देखिए तीन गुना हो चुका है और अभी स्टिल ये नेक्स्ट एसबीआई है, ये नेक्स्ट एसबीआई है आपके सामने बैंक ऑफ बड़ौदा, ठीक है। तो ये तो लार्ज बैंक्स हो गए, आप कुछ भी देख लीजिए। छोटे में पचास रुपए का अगर आप देखना चाहते हैं, सिर्फ और सिर्फ महाबैंक, ये देखिए, ये आपके जो वैल्यूएशन वाइज है ना, ये ज़्यादा बेहतर है। मैं यूको बैंक या फिर आप देखेंगे इंडियन ओवरसीज बैंक, इनके साथ नहीं जाऊंगा, इनके साथ कतई नहीं जाऊंगा। यहाँ पर महाबैंक, बिकॉज वहां पर वैल्यूएशन कंफर्ट नहीं है। यूको में हुआ आपका इंडियन ओवरसीज हुआ, आपके क्वार्टरली नंबर्स भी आगे क्यू थ्री के, कोई भी ऐसा आउट परफॉर्मेंस वहाँ पर फिर भी देखने को नहीं मिला, तो वो वैल्यूएशन वहाँ पर मिल नहीं रही है, मतलब बची नहीं है जगह नई खरीदारी के लिए। अगर आपको देखना है महाबैंक देखो, केनरा देखो, आप देखोगे S B I, sorry bank of Baroda, PNB देख लीजिए, लेकिन पीएनबी दिक्कतों से बाहर आ रहा है, तो आपको स्ट्रगल भी करना पड़ सकता है आगे अगर कुछ ऐसा रहा माहौल, क्योंकि पूरे बैंकिंग का माहौल चेंज है। एंड लास्ट private, private में किधर सिर्फ और सिर्फ आईसीआईसीआई बैंक और दूसरा आपका इंडस इंड बैंक, ये दो बैंक के जो है वो आपके रडार पर रहना चाहिए, इंडस इंड बैंक और आईसीआईसीआई। एचडीएफसी में जगह बनाने की कोशिश ना करो तो ज्यादा बेहतर है। और एक बात और, जो लोग सोच रहे हैं कि मैं 50 शेयर एचडीएफसी के ले लूंगा तो मेरा यहां से 3-4 गुना हो जाएगा, 10 लाख करोड़ की बैंक है, 3 गुना होना इतना आसान नहीं है, तो इस बात को जरा समझिएगा, इस भूल में मत रहना। आपको निवेश करना है करिए, एचडीएफसी एक बिग ब्रांड है, उसको अपने पोर्टफोलियो में रखने में अच्छा लगता है, जब हम ओपन करते हैं ऐप को तो अच्छा लगता है, बट एक्चुअल में जो लोग ये सोच रहे हैं कि 3 गुना हो जाएगा तुरंत यहाँ से दिक्कतों से जैसे बाहर निकलेगा, वो इम्पॉसिबल जैसी चीज़ है, तो इस पर ध्यान दीजिए। आईसीआईसीआई बैंक और IndusInd bank, IndusInd bank mid cap और कह सकते हैं लार्ज कैप यहाँ पर एंटर्ड है, तो वो यहाँ पर है। आईसीआईसीआई बैंक में अगर आपको कोई लार्ज बैंक, बैंक चाहिए तो आप आईसीआईसीआई पर ध्यान देना और इंडसइंड, बस ये है। सो उम्मीद है काफ़ी कुछ आपको समझ में आया होगा। आप सोच रहे होंगे वो पीएसयू में सिर्फ इतनी बैंक का नाम लिया, आपके पास बैंक ऑफ इंडिया भी होगा। ये सब अच्छे बैंक्स हैं, ये सब अच्छे बैंक्स हैं, अगर आपके पोर्टफोलियो में है रखे रहना, रखे रहना, क्योंकि ये अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं, ठीक है, अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं, बट छोटे टिकट साइज में जो आपको दिख रहे हैं 50 रुपए के तकरीबन तकरीबन, अगर आप वहां पर बैठे हैं तो आप महाबैंक देखिए, अदरवाइज स्टडी कर लीजिए अगर आपके पास कोई रखा है। मेरी बात मत सुनिए, खुद भी स्टडी करिए। सो उम्मीद है काफ़ी कुछ आपको समझ में आया होगा। सिलेक्टिव रहना है, जो अच्छा परफॉर्म किए हैं उनके साथ ही रहना है, साथ में ज़्यादा बेहतर है, इनके ही साथ ज़्यादा बेहतर है बैंकिंग के अंदर। फिलहाल मंडे के दिन कैसा रिएक्ट करेगा देखते हैं मार्केट के अंदर। आप क्या कहना है इसके ऊपर कमेंट सेक्शन के और आप दीजिए वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों।